धर्मयुद्ध महाभारत के आठवें दिन कौरवों ने अपने व्यूह की रचना महाव्यूह के रूप में की, जबकि पांडवों ने इस दिन अपने व्यूह की रचना श्रृंगरट व्यूह के रूप में तैयार की। आठवें दिन के घमासान युद्ध में भीम ने दुर्योधन के 7 भाइयों को मौत के घाट उतार दिया। आइए जानते हैं पुरातत्ववेत्ता Rajinder Singh Rana से आठवें दिन के धर्म युद्ध में और क्या कुछ घटनाक्रम रहा।
कुरुक्षेत्र की इस युद्ध भूमि में तुम्हारा स्वागत है।
यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत।
आठवें दिन के युद्ध के व्यूहों के बारे में बताऊंगा, कौरवों और पांडवों के। तो आठवें दिन के युद्ध के लिए पांडवों ने श्रृंगत व्यूह बनाया। श्रृंगत एक कीट होता है जिसके सामने की तरफ दो एंटीना होते हैं और पीछे उसका बॉडी का भाग होता है। तो पांडवों ने जब ये व्यूह बनाया, श्रृंगत व्यूह बनाया, तो उस व्यूह के जो आगे के दो किनारे थे, एक में रखा गया भीम को और दूसरे में थे सात्यकी। और जहाँ पे दोनों ये श्रृंग मिलते हैं बीच में, उस स्थान पे थे अर्जुन। अर्जुन के पीछे युधिष्ठिर को रखा गया और युधिष्ठिर की सहायता के लिए एक और नकुल और एक, एक और सहदेव थे। और पीछे के भाग में घटोत्कच को एक और रखा गया, एक और रखा गया इरावान को, और बीच में इस युद्ध व्यूह के बीच में थे विराट और अभिमन्यु। बाईं तरफ अभिमन्यु, अंत में जो पृष्ठभाग होता है उसके अंत में थे अभिमन्यु। अब जब कौरव, जब पांडवों ने ये व्यूह बनाया तो कौरवों ने इस दिन के लिए महाव्यूह बनाया। अब इस महाव्यूह में कौन-कौन लोग थे? इस महाव्यूह के जो, जो केंद्रीय जो लाइन होती है, सेंटर की जो लाइन होती है, उसके सबसे आगे थे भीष्म, के पीछे थे द्रोण, द्रोण के पीछे थे बृहदबल, बृहदबल कौशल के राजा थे, और इस सबसे अंतिम भाग में थे दुर्योधन। और दुर्योधन के एक पार्श्व में एक साइड से अलम्बुस जो राक्षस थे वो थे, तो आ, ये तो आ गई जो सीधी जो व्यूह का जो सेंटर लाइन। अब जो आ, उसकी जो राइट और लेफ्ट जो फ्रंट है, तो इसकी जब हम बात करते हैं कि राइट फ्रंट की बात करते हैं तो भीष्म और द्रोण के आ, उस पक्ष में, राइट पक्ष में रखे गए मालव, मालवों के बाद पारद, पारद के बाद मगध के योद्धा, मगध के योद्धाओं के बाद रखा गया कुरुविंद को और कृपाचार्य को। ऐसे ही दूसरे जो बाजू होती है, दूसरा जो हाथ होता है, उसमें पहले रखे गए दक्षिणात्य सैनिक, फिर कुलिंद, फिर कलिंग, फिर मेकल और अंत में कंबोज। तो ये महाव्यूह वो देखा जाए तो ये ये व्यूह इतना बड़ा था, इतना विशाल था कि शायद उसके सामने कौरवों का जो व्यूह था वो पांडवों का जो व्यूह था वो छोटा पड़ जाता था। अब इस दिन जब युद्ध शुरू हुआ तो युद्ध शुरू होते ही कौरव पांडव सेनाओं ने एक दूसरे ने एक दूसरे पर भयानक प्रहार करने शुरू किए और युद्ध के स्टार्ट में ही, प्रारंभ में ही भीष्म पितामह ने अपना अतुलनीय जो पराक्रम दिखाया। तो भीम ने क्या किया, भीम ने उस दिन हर संभव कोशिश की कि वो कौरवों का व्यूह तोड़ें। तो जैसे पांडव योद्धा उनके साथ जा रहे थे तो उस समय कौरवों के व्यूह में भी खलबली मच गई। तो उस दिन के युद्ध की सबसे बड़ी बात थी कि भीम ने दुर्योधन के सात भाइयों को मार डाला, जो धृतराष्ट्र के सात पुत्र थे उनको मार डाला। तो अब ये मानने से तो वाकई जैसे इनके कौरव सेना में काफ़ी उदासी छा गई, वो चिंतित हो गए कि भाई क्या ये क्या हो गया। तो दोपहर होते होते जैसे युधिष्ठिर हैं, धृष्टद्युम्न हैं, द्रुपद और विराट ने मिलकर के भीष्म पितामह को घेरना शुरू कर दिया। और भीष्म ने ये देख करके कि द्रोण, कृपाचार्य और अश्वत्थामा, कृप कृतवर्मा उनसे काफ़ी दूर हैं, तो उन वो उनको कहा कि भाई माने तुम मेरी सहायता के लिए आगे आ जाओ। उस दिन की जो खास बात है, उस दिन अर्जुन का जो बेटा था इरावान, इरावान का युद्ध हुआ अलम्बुस से। अलम्बुस एक राक्षस था, तो इरावान और अलम्बुस का जब युद्ध हुआ तो काफ़ी भयंकर युद्ध हुआ। तो वो अपनी राक्षसी माया दिखाने लग गया। फिर काफ़ी देर तक तो इरावान ने उसका सामना किया, लेकिन अंत में इरावान जो है उसके हाथों मारे जाते हैं, अलम्बुस के हाथों। तो कौरवों ने जब ये मर गया तो उसके आ, उसके बाद इरावन की मृत्यु से पांडव तो दुखी थे। अब जब पांडव दुखी थे तो पांडवों की मदद के लिए कौन आगे आते हैं? घटोत्कच सामने आते हैं। और घटोत्कच ने उस दिन के युद्ध में कौरवों को ये नुकसान पहुंचाया कि इतना हानि कौरवों को पहले कभी नहीं हुई होगी। और यू नो उसने बड़े बड़े कौरव महारथियों को घायल कर दिया। तो फिर ये युद्ध के अंत में ये भीम ने दुर्योधन के कुछ और भाइयों को मार डाला। तो उस दिन भी लगभग कौरवों और पांडवों को आठवें दिन के युद्ध में बराबर की क्षति हुई, क्योंकि इधर से अर्जुन के पुत्र जो है इरावान मारे जाते हैं, इधर से दुर्योधन के काफ़ी भाई मारे जाते हैं भीम के द्वारा। तो लगभग ये युद्ध भी बराबरी पर समाप्त हुआ।